स्वागत है आपका Aaj Ki Chaye पे। दो बीवी वाला इन्फ्लुएंसर अपने आप को बहुत परफेक्ट समझता है, बहुत अच्छा समझता है। वो ये समझता है कि सारा अच्छा कंटेंट वो बनाता है और बाकी लोग जो मेहनत करके कंटेंट बना रहे हैं वो सब व्यूज़ के पीछे भागते हैं। तो मैं आपको बता दूं कि हाल ही में मैंने एक रील देखी, वो रील देख के मैं समझ गई कि ये दो बीवी वाला इन्फ्लुएंसर एक फिटनेस ट्रेनर को मॉक कर रहा है। सो बेसिकली रील बनाई है दो बीवी वाले इन्फ्लुएंसर ने कि एक लड़का बैठा हुआ और उसको उसने बोला कि बेटा तुम नाटक करना कि तुम्हें नहीं हो रहा है, तुमसे एक्सरसाइज नहीं हो रही है, मैं तुम्हें दो बेल्ट मारूंगा, उसके बाद तुम एक्सरसाइज करने लगना और बहुत व्यूज़ आएंगे। और अपनी वाइफ को भी स्टूडेंट बना के दिखा दिया इस दो बीवी वाले इन्फ्लुएंसर ने, जो कि वो कोनिका मिनोल्टा दो बीवी है ना इसकी, जिनको ये कंटेंट के लिए यूज़ करता है। आएंगे उस पर भी आएंगे, बहुत ज़बरदस्त तरीके से आएंगे। तो इसने अपनी वाइफ को बोला बेटा तुम भी आ जाना और बोलना कि तुम्हारा वेट कम नहीं हो रहा है तो मैं तुम्हें बताऊंगा कि वेट कैसे कम करना है। और फिर मॉक करते हुए इसने एक बहुत बड़े फिटनेस इन्फ्लुएंसर को, जिनका नाम है नितेश सोनी, इसने ये बताया अपनी वाइफ को कि सुबह सुबह वो अजवाइन का पानी पी लेना, उसके बाद पूरे दिन कुछ नहीं पीना, तो ऐसे वेट लॉस हो जाएगा। तो इसने बहुत मजाक बनाते हुए ये रील बनाई है, नितेश सोनी जी के ऊपर इसने ये वीडियो बनाया, रील बनाई। और ऐसा मुझे ही नहीं कई लोगों को लगा है जिन्होंने comment किए थे। हालांकि बहुत सारे comment इसने डिलीट भी कर दिए हैं। तो जो भी और जितने भी स्क्रीनशॉट मेरे पास थे वो मैं डाल रही हूँ, जिसमें लोगों ने भी यही जज किया है कि हाँ, he has mocked mister Nitesh Soni. अच्छा, अब आप मुझे ये बताइए, सबसे पहले तो मैं बताती हूँ कि जो नितेश सोनी जी है वो हमेशा एक छोटा सा सिनेरियो दिखाते हैं जहाँ पे वो लोगों को मोटिवेट कर रहे हैं एक्सरसाइज करने के लिए। यही नहीं, जहाँ पैसे के पीछे ये इन्फ्लुएंसर्स दौड़ते हैं, वहीं नितेश सोनी जी ने ये बात सामने रखी है कि लोगों की ज़िंदगियाँ बर्बाद हो जाती हैं बेटिंग वेबसाइट्स पे, इसलिए कृपया ऐसी वेबसाइट्स पे ना जाएँ और ना ही उनको प्रमोट करें। और तो और उन्होंने ये भी बोला है कि कितने सारे ऐसे इन्फ्लुएंसर्स हैं जो कि नकली प्रोटीन जो है वो प्रमोट कर रहे हैं, जो सस्ता प्रोटीन होता है जो बॉडी को नुकसान पहुंचाता है। हालांकि उन्होंने बहुत सारे ऑल्टरनेटिव्स बताए हैं जो कि हाँ थोड़ा हाई ऑन कैलोरी हो सकते हैं, but definitely they are much better than synthetic या फिर आर्टिफिशियल प्रोटीन। तो ऐसे इंसान को जो कि दुनिया को सही राह पे डाल रहा है, जो कि लोगों को फिटनेस के राह पे चलने के लिए मोटिवेट कर रहा है, ऐसे इंसान को कोई ऐसा इंसान बैश नहीं कर सकता जो अपने घर में दो बीवियां रखता है, तीसरी एक लड़की को रखता है जिसका लाइफ में कोई लक्ष्य नहीं है और तथाकथित बलात्कारी भी है। सो इतना कुछ लाइफ में करने के बाद, टाइम टू टाइम अपने बच्चों को अस्पताल में उनके ऊपर कंटेंट बनाने के बाद और इस बात को जस्टिफाई करके कि हम तो व्लॉगर्स हैं, हमें अपने बच्चों को तो दिखाना ही पड़ेगा, हमें अपनी दिनचर्या दिखानी ही पड़ेगी, भले ही हमारा बच्चा उल्टी करते हुए भी हम दिखाएं, क्योंकि वो हमारी ज़िंदगी का हिस्सा है। तो जो अपने बच्चों को नहीं छोड़ता, अपनी बीवियों को हर एंगल से जिम में दिखाता है, जो कि हर चौथे पांचवें गाने में नई लड़कियों को दिखाता है, घर में ठहराता है, ऐसे इंसान को शर्म आनी चाहिए किसी और को ये बोलने पे कि व्यूज़ के लिए कंटेंट बना रहे, क्योंकि तुम दो बीवी वाले इन्फ्लुएंसर, तुम तो किस हद तक नीचे गिर चुके हो। इलीगली दो बीवियां रख रहे हो और तुम्हें भी पता है कि तुम कभी अपने आप को हिंदू तो कभी मुस्लिम कहते हो, तुम रिलीजन से खेलते हो, तुम दोनों ही तरफ से दोनों ही कम्युनिटीज़ को लिटरली यूज़ कर रहे हो, क्योंकि तुम्हें भी पता है कि तुम तो खुद के सगे नहीं हो। और पूरी तरीके से research करके ये बात कह रही हूँ कि नितेश सोनी जी ने आज तक कोई भी ऐसी रील नहीं डाली है जिसमें उन्होंने ये कहा हो कि पूरे दिन कुछ मत खाना, सुबह सिर्फ अजवाइन का पानी लेना। इनफैक्ट मैं बोलूँगी इस दो बीवी वाले इन्फ्लुएंसर की बीवी हमेशा ये बताती है कि वो कैसे पतली हुई, अजवाइन के पानी, अजवाइन के पानी से हुई है। ये तो खुद इसकी बीवी की सच्चाई है कि वो कैसे पतली हुई है, हम सबको पता है, क्योंकि एक बीवी जो है वो उतनी पतली, इतनी तेज़ी से पतली नहीं हुई है। तो फैट बर्नर कौन ले रहा है और कौन बड़ी झट से एकदम से चुटकियों में पतला हुआ है, वो हमें दिख रहा है। और अनहेल्दी वे से तुम्हारी बीवियां पतली हो रही हैं, स्पेसिफिकली वो जो पी है वो। तो ये दूसरों के ऊपर जो तुम ठीकरे फोड़ते हो ना अपने कर्म के, वो मत करो। और दूसरी चीज़ आप सबसे कहूँगी, रेकमेंड करती हूँ विदाउट एनी पेड कोलैबोरेशन, ऐसी कोई पार्टनरशिप नहीं है, ऐसी कोई मुझे यहाँ पे कोई uh, मैं पेड पॉडकास्ट नहीं बना रही हूँ, पर मैं आप लोगों को पर्सनली रेकमेंड करती हूँ, जाइए मिस्टर नितेश सोनी के पेज को जाके देखिए। uh, सच में वो इंस्पिरेशन है, क्योंकि वो पूरी की पूरी डाइट रजीम बताते हैं जहाँ पे even for those who has P C O S उनके लिए भी है। हालांकि मैं यही कहूँगी, कुछ भी अगर आप फॉलो करते हैं पहले अपने डॉक्टर से, अपने डाइटिशियन से कंसल्ट कीजिए और फिर फॉलो कीजिएगा। ठीक है, आप उनकी बातों को इनकलकेट कर सकते हैं अपने रेजीम में, बट uh, कोई भी इस दुनिया में कोई भी आपको कोई रिकमेंडेशन देता है तो डेफिनेटली आपको सबसे पहले अपने डॉक्टर और डाइटिशियन को कंसल्ट करना है, सो that आपके जो वाइटल्स है उससे वो चीज़ अलाइन करें, क्योंकि एज अ होल वो सब पूरी जनता के लिए वो डाइट या वो रिजीम देते हैं, चाहे वो एक्सरसाइज का हो या कुछ भी, बट आपकी हेल्थ के हिसाब से आपको हर चीज़ अडेप्ट करनी है। और दो बीवी वाले इन्फ्लुएंसर के लिए एक ही चीज़ कहूँगी कि घड़ा तुम्हारे पाप का ज़रूर भरेगा। वेट कर रही हूँ उस दिन का जब आखिरी डेट होगी तुम्हारे केस की और न्याय होगा। पूरा भरोसा है मुझे इंडिया के जुडिशियल सिस्टम पे। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत, जय श्री राम।